सो नमस्ते हिंदुस्तान मैं हूँ आपको इंपोर्ट एक्सपोर्ट ट्रेनर एन एक्सपोर्टर आज हूँ ने युनाइटेड अरब अमिरात दुबही में और आपको मैं यहां से बताना चाहता हूं कि how to find international buyer आपको buyer कैसे import-export की व्यापार में मिल सकता है देखिए एक रास्ता में आपको यहां पे बताने वाला हूँ कि आपको buyer कैसे मिलेगा वो भी practical way में देखिए मैं अपने import-export का जो हमारा program होता है मेरी institute भी है मैं exporter भी हूँ हमारी institute का ना में horizon institute of import and export management तो उसमें हम काफी लोगों को सिखाते हैं आपको buyer कैसे find करना तो आज की वीडियो में मैं practical तरीके से आपको बताना चाहता हूँ का आपको buyer कैसे मिलेगा market visit करके मैं यहां पे market visit करने के लिए आया हूँ अल अविर market दुबे में अभी यह दुबे की market है मैं क्या करूंगा buyer find करने के लिए मैंने काफी research किया research करने के बाद मुझे पता चला के अल अविर market ऐसी है जहां पे fruit and vegetable का कारोबार होता है यहां की market में मैं अभी जाऊंगा जाने के बाद एक एक यहां पे पीछे मेरे container आप देख सकते हो यह सारे container यहां पे बिकने के लिए आये है उसके पीछे काफी सारी दुकान है काफी सारे soap है वहां पे मेरे customer भी मुझे मिल जाएंगे यहां की market visit करके मुझे आसानी से customer मिल सकते है क्योंकि यहां पे मैं live customer को मिलने आया हूँ मैं उसको बताऊंगा कि मेरी company है for example मेरी company का नाम है horizon exam मैं बताऊंगा कि मैं यह company से हूँ मेरी company fruit and vegetable में यह सारी product export करती है आप अगर हमसे लेना चाहते हो ताप हमसे ले भी सकते हो और payment terms क्या रहेगी उसके बारे में हम उसके साथ बात करेंगे अगर credit पे आप माल लोगे तो कितने time में दोगे safety and security मेरे payment की क्या रहेगी यह बारे में हम बात करेंगे तो इस तरह से आपको कुछ international market visit करके buyer मिल सकता है जैसे मैं practical आपको बताना चाहता हूँ कि मैंने अपने research और market research के base पे अभी मैं यहाँ पे market में खड़ा हूँ अभी यहाँ पे मैं पीछे हर एक दुकान में जाऊंगा दुकान में जाने से पहले मैंने यहाँ पे आपके लिए यह video मनाया है कि मैं कैसे buyer find करता हूँ international market में तो एक दुबई ही नहीं दुनिया के हर एक देश में आपको जाना चाहिए जहाँ पे आपके buyer आपको मिल सके जो भी आपकी product के अनुरूप जो देश आपकी product सबसे ज्यादा import करता है वो देश में आपको जाना चाहिए हर एक देश में अपनी market होती है जैसे दुबई में ये अल अवीर market है fruit and vegetable के लिए अगर मेरा कुई textile के related कुछ होता तो मैं Bangladesh जाता Bangladesh की market में कुछ plastic के related electronics item के रहने रूप कुछ मेरा काम होता तो मैं चाइना में जाता चाइना की market visit करता तो मेरा agriculture item है तो मैं यहाँ पर दुबई की market visit करना आया हूँ तो आपको market visit करके आसानी से buyer मिल सकता है वो भी buyer ऐसा मिलेगा जो buyer genuine है आप उसके ओपर भरोशा कर सकते हो क्योंगी यहाँ आ के मैं काफी चीजे चेक करता हूँ buyer की office visit करता हूँ कितने टाइम से यहाँ पर वो आदमी बेठा है उसकी company कितनी पुरानी है मैं आगे फीछे की दुकान में भी उसकी inquiry करता हूँ कि यह company यहाँ पर कितने टाइम से है क्या है क्या नहीं पोर्ट से data निकाल के भी उसके बारे में जाच पढ़ताल करता हूँ टाकि मुझे भरोसा है कि में जिसके साथ काम करना जा रहा हूँ वह buyer जहन्योन है के नहीं है तो मैंने आगे के भी वीडियो में काफी बताया है कि आपको अगर buyer find करना है तो में यहाँ पर पीछे जाऊंगा मेरे बायर से मिलूंगा उसमें से जो भी आदमी अच्छा होगा जो मेरी payment terms के अनुरूप काम करेगा जो मेरी product लेगा वो सभी के साथ मैं यहाँ पे काम करने वाला हूँ तो I hope so कि आपको अच्छा लगा होगा यह आज का वीडियो और आपको knowledge मिला होगा अगर आपको buyer चाहिए international market में import या export का गारोबार करने के लिए तो आपको जरूर market visit करनी है यह दुबे का market है अलवीर market जो मैं visit करने आया हूँ दुबे में काफी ऐसे market है spices के लिए अलग market है fruit and vegetable के लिए अलग market है तो मेरा agriculture commodity में spices भी आगे जाके करने वाल है तो मैं आपको spices की भी market दिखाऊंगा आगे जाके के वो काम कैसे करती है तो अभी मैं आया हूँ यहाँ पर fruit and vegetable के market में market research करने के लिए और buyer को मिलने के लिए तो ये वीडियो में आपको मैं बताने कि कोशिज की है मैंने कि आपको international market में buyer कैसे मिल सकता है तो ऐसे practical market visit करके आपको allowir market में buyer मिल सकता है जरूर धियान रखिए ये market में काम करने से पहले क्योंकि ये market में काफी दिक्कत भी है payment की तो वो सारी चीजों को धियान में रखते हुए मैं अभी यहाँ पे काम करूँगा अगर मैं करना चाहता हूँ तो आपको भी मैं यहाँ पे मेरी तरब से एडवाइज एक आपको अगर काम करना है ये market में तो आप भी ये market ऐसे आईए देखिए देखने में कुछ इतना ज्यादा खर्चा नहीं है अगर गलत हाथ में आपका काम आ गया तो आपके पेसे जा सकते है तो बैतर ये है कि कुछ भी काम की शुरुआत करने से पहले आईए देखिए देखने में कुछ ज्यादा खर्चा नहीं है मैं वापिस आपको बता रहा हूँ एक बार आपको अच्छा लगे समझिए समझ के काम करिए दो लोगों से अपनी राई लीजिए अगर आपको फिर भी अच्छा लगता है तो ही आके काम करे तो बायर फाइंडिंग के लिए अलग-अलग काफी रास्ते होते हैं आपको मैंने बताया है कि कैसे आप मार्केट विजिट करके और मार्केट रिसर्च करके आप अपना बायर पा सकते हो तैसे ही मिलते रहेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए टेक केर